हेलो students, मैं आपकी एसएसटी की टीचर आदर्श शिक्षा निकेतन high school से। बच्चों, आज हम आपकी एसएसटी में हिस्ट्री का चैप्टर एट, जिसका नाम है अशोक, एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? अशोक के बारे में यानी कि आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हिस्ट्री का हर एक चैप्टर जो एक कहानी से, छोटी सी कहानी से शुरू होता है, तो उस तरीके से यहाँ पे कहानी दी हुई है, उसे पढ़ते हैं। रोशन के रुपए। जन्मदिन पर रोशन को दादाजी से कड़क नोट मिले। उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उसे एक नया कैसेट खरीदने का बहुत मन था, लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छूकर महसूस करना चाहती थी। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ है और बाईं तरफ छोटे-छोटे शेर चित्रित हैं। उसने सोचा, आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं। तो इसी के बारे में बच्चों आज हम इस पाठ में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें आपका टॉपिक है एक बहुत बड़ा राज्य, एक साम्राज्य। हम जिन शेरों के चित्र रुपए पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया, ठीक है। इसमें क्या किया गया, पहले पत्थरों को काट के चित्र बनाया गया और फिर उसे क्या किया गया, वो शेर जो बने हुए हैं उनमें पत्थरों को काट के बनाया गया उसमें एक चित्र, और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया। इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्तीर्ण उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हमें जाने कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता है। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि अशोक का जो राज्य था उसको साम्राज्य क्यों कहा जाता है, ठीक है। अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग तेईस सौ साल पहले की। यानी कि अशोक कौन से वंश का था? मौर्य वंश का, ठीक है। और उसके किसने स्थापना की थी उस मौर्य वंश की? उसके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने। चाणक्य कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। चाणक्य का कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में भी मिलते हैं। जो ये आपको बच्चों पिक्चर दिख रही है शेर की, ये क्या है? शेरों वाला स्तंभ शीर्ष, ठीक है, जो कि सारनाथ में स्थापित है विशाल स्तंभ पर। अब इसके बाद आपका है वंश। जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश कहा जाता है। ये तो आप सभी को पता होगा कि जब एक ही परिवार के कई सदस्य, यानी कि पहले बाबा बना, फिर उसका बेटा बना, फिर मतलब पहले बाबा बन गया, फिर उस बेटा, फिर पोता, फिर पड़पोता, यानी कि उन्हीं की पीढ़ी जो है वो चलती रहे तो उसे ही क्या कहते हैं, वंश कहा जाता है। मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए। कौन कौन सा? चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने क्या किया था, मौर्य वंश की स्थापना की। उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक, यानी कि अशोक के दादा, अशोक के पिता और अशोक, ये तीनों मौर्य वंश के तीन महत्वपूर्ण राजा हुए। ठीक है। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। मानचित्र में उन्हें काले बिंदुओं से दिखाया गया है। यहाँ पे देखो ये मानचित्र दिख रहा है, तो यहाँ पे जो मौर्य साम्राज्य के जो नगर थे उन्हें दिखाया गया है। कौन कौन से थे? तक्षशिला, उज्जैन, पाटलिपुत्र, ये जो इसके महत्वपूर्ण नगर थे ये दिखाए गए हैं आपको। कौन कौन से थे? तक्षशिला, पाटलिपुत्र और उज्जैन। ठीक है। इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे प्रमुख नगर थे। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ तक्षशिला जो है वो मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिण भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाना है तो क्या पड़ता था रास्ते में? उज्जैन पड़ता था। और जो पाटलिपुत्र जो था वो शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों और पशुपालकों के गांव बसे हुए थे। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रह और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। यानी कि वहाँ के लोग क्या करते थे? फल फूल को इकट्ठा करते थे और जानवरों का शिकार करते थे। साम्राज्य के अलग अलग इलाकों में लोग भिन्न भिन्न भाषाएं बोलते थे। वे लोग शायद अलग अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग अलग किस्म की पोशाकें भी पहनते थे। साम्राज्य के लोग थे जो अलग अलग इलाकों में अलग अलग तरह का भोजन करते थे और अलग अलग वेशभूषा पहनते थे। जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं उन्हें लाल बिंदुओं से दर्शाया गया है। जो जितने भी आपको लाल बिंदु दिख रहे हैं बच्चों यहाँ पे, यहाँ सब जगह क्या मिले हैं? अशोक के शिलालेख मिले हैं। ये सारे इलाके साम्राज्य के भीतर थे। इन देशों के नाम बताओ जहाँ अशोक के अभिलेख मिले हैं। तो कौन कौन सी जगह मिले हैं? कंधार, लंपक, मनसेरा, शहबाजगढ़ी, कलसी, टोपरा, बहादुर, मेरठ, लुम्बिनी, रामपुरवा, लोरिया, अर्जा, कौशाम्बी, गुज्जर, रूपनाथ, सांची, पनगुरिया, गिरनार, सोपारा, सन्नत, यानी कि यहाँ सब जगह जहाँ जहाँ मिले हैं वो लाल बिंदु दर्शाए गए हैं। ठीक है। राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है?
चूँकि साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती है, इसलिए साम्राज्यों, सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है। साम्राज्य जो राज्य से कैसे भिन्न है तो साम्राज्य बच्चों कैसे भिन्न है कि राज्य जो होते हैं वो छोटे होते हैं, साम्राज्य जो होते हैं वो राज्यों से बड़े होते हैं और उनकी रक्षा के लिए भी जो सेना होती है वो भी बड़ी होती है। यानी कि जब बड़ा राज साम्राज्य हो जाएगा तो उसकी सेना के लिए भी बड़ी, उसकी रक्षा के लिए बड़ी सेना की आवश्यकता होगी। इसलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है। इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की ज़रूरत होती है। ठीक है, इसके बाद आपका है साम्राज्य का प्रशासन। क्योंकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। मौर्य साम्राज्य जो था वो बहुत बड़ा था, इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इन इलाकों के गांवों और शहरों को किसान, पशुपालक, शिल्पकार और व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था, जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे। अधिकारी उनको सजा देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेशवाहक एक जगह दूसरे जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नजर नजर रखते थे। इन सबके ऊपर सम्राट था जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता है। यानी जो छोटे छोटे प्रांत थे उन पर जो बड़ी बड़ी राजधानियाँ थी उनके यहाँ से शासन किया जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमारों को वहाँ का राज्यपाल यानी गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौर्य शासन सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे उन्हें इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र में लिखा है कि उत्तर पश्चिम कम, कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए, यानी कि जहाँ से जो मिलता था उसे वो कर के रूप में इकट्ठा, जहाँ पे कंबल अच्छे थे वहाँ से कंबल ले लिया कर के रूप में, जहाँ पे सोना अच्छा था वहाँ से सोना ले लिया, जहाँ कीमती पत्थर थे वहाँ से पत्थर, यानी कि जो मिलता था वो ले लेते थे। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। नजराना क्या होता है? जहाँ कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे वही नजराना अनियमित रूप अनियमित रूप से जब भी संभव इकट्ठा, यानी कर जो होता है वो नियमित रूप से और ढंग से इकट्ठा किया जाता था, लेकिन जो नजराना होता है वो अनियमित रूप से जब भी संभव इकट्ठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्राय ऐसे लोगों से लिए जाते जो स्वेच्छा से इसे देते थे। नेक्स्ट है आपका राजधानी में सम्राट। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था।
कौन था राजदूत? मेगस्थनीज कौन था? चंद्रगुप्त के दरबार में जो है वो पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। कौन था? मेगस्थनीज। मेगस्थनीज जो कुछ देखा उसका विवरण दिया है। यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ़ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश नहीं करे। उनके खाने खाने के लिए, खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते हैं। और पाटलिपुत्र, आधुनिक पटना के बारे में यानी क्या लिखा गया है? यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है, जिसमें पाँच सत्तर बुर्ज और चौंसठ द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। ये चारों तरफ़ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं। इनका राजा खाना द्वारा खाना खाने से पहले खास नौकर उस खाने को क्यों चखते थे? क्योंकि वो इसलिए चखते थे क्योंकि वो ये देखते थे कि कहीं किसी ने इस खाने में कुछ मिला तो नहीं दिया है, कहीं राजा के लिए नुकसान ना कर जाए, यानी कुछ मिला दिया होगा और अगर नौकर उस खाने को चखेगा तो नौकर मरेगा, राजा नहीं मरेगा, इसलिए, ठीक है। इसका नेक्स्ट है आपका, और अंत में जंगल वाले इलाके में आते थे। वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें ला कर दें। ठीक है बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे आपका, बाकी का आपका आधा चैप्टर हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आपको समझ में आएगा, हमने अशोक के बारे में पढ़ा। अशोक जो था वो मौर्य वंश का संस्थापक था, मौर्य वंश का शासक, साम्राज्य का शासक था। और उसमें कौन कौन से तीन शासक महत्वपूर्ण हुए हैं? चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने की मौर्य वंश की स्थापना की, और उसके बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का बेटा अशोक। ये तीन महत्वपूर्ण जो है वो सम्राट सम्राट हुए हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। आगे हम बच्चों नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, थैंक यू बच्चों।